Brij Bhushan Sharan Singh पर पहलवान बना पहलवान। भारत की पहली महिला पहलवान ने उठाए जंतर मंतर धरने पर सवाल। साक्षी मलिक और विनेश फोगाट पर सोनिका कालीरमन के बेबाक बोल। नमस्कार, आप देख रहे हैं HCN News और मैं हूं आप सभी के साथ रंजना उपाध्याय। सांसद और डब्ल्यूएफआई यानी रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष रहे Brij Bhushan Sharan Singh के खिलाफ जंतर मंतर पर पिछले 29 दिनों से प्रोटेस्ट जारी है। आरोप है कि Brij Bhushan Sharan Singh ने महिला पहलवानों के साथ यौन उत्पीड़न किया है। धरने में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत समेत आजाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष व भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर आजाद भी शामिल हुए। अब जाहिर है ये नाम सुनकर ही आपके जहन में यही आया होगा कि ये सभी तो भारतीय जनता पार्टी के काम से कभी खुश हुए ही नहीं, बमुश्किल इनके मुख से पीएम मोदी की सराहना निकली होगी। वहीं धरने को एक राजनैतिक रंगमंच नाम भी अब दिया जा रहा है। बहरहाल आज जंतर मंतर पर हर रोज की तरह बीजेपी सांसद Brij Bhushan Sharan Singh की गिरफ्तारी की मांग हुई। हालांकि सांसद बृजभूषण अपनी प्रतिक्रिया पर अभी भी टिके दिखाई दे रहे हैं। उनका कहना है कि मैं अपना नार्को टेस्ट, पॉलीग्राफी टेस्ट या लाइव डिटेक्टर टेस्ट कराने के लिए तैयार हूं। वहीं उनका कहना है कि जांच प्रक्रिया को संवैधानिक तरीके से चलने दिया जाए। उधर धरने पर बैठे पहलवान की मांग है कि हमें न्याय चाहिए। इस मामले पर बजरंग पुनिया ने कहा कि अगर फेडरेशन के घोटाले गिनने हैं तो लड़कियां नार्को टेस्ट कराने के लिए तैयार हैं। अब इस आर पार की लड़ाई में मैट रेसलिंग में भारत की पहली महिला पहलवान Sonika Kaliraman एक बार फिर सामने आ गई है। यहां Sonika Kaliraman ने पहलवानों पर कई तीखे सवाल उठाए, जहां उन्होंने सीधे सीधे कहा है कि मैं नहीं मानती पहलवानों के साथ कोई कुछ करके चला गया, इसके पीछे पॉलिटिक्स है। अब सोनिका ने क्या कुछ कहा उससे जानने से पहले आप ये जान लीजिए कि Sonika Kaliraman है कौन और क्यों इनकी बातें इतनी अहम मानी जा रही है। Sonika Kaliraman Olympian master Chandni Ram की बेटी है। आपको बता दें कि चंदनी राम ने ही भारत में अपनी बेटियों को दंगल में भेजकर महिला कुश्ती की नींव रखी थी। Sonika Kaliraman ने उन्नीस में करियर की शुरुआत की और इसी साल उन्होंने नेशनल चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीता। साल 2000 में एशियाई महिला कुश्ती चैंपियनशिप में सोनिका ने स्वर्ण पदक जीता। 2001 में उन्होंने भारत केसरी टाइटल जीता। ऐसा करने वाली सोनिका पहली महिला पहलवान बनी। Sonika Kaliraman 50 भारतीय महिला पहलवानों में से एक रही जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत का प्रतिनिधित्व किया, जहां साल 2010 में उन्होंने पहलवानी जगत से संन्यास ले लिया।
अब यहां हम आपको बता दें कि Sonika Kaliraman ने पहलवान बना बृजभूषण मामले में अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि मेरा आंदोलन करने वालों से कहना है कि रेसलिंग जैसे खेल की नाक मत कटवाइए। एक लड़की अगर एथलीट है जो 100 मीटर की स्प्रिंट मार सकती है, वो एक आदमी को मैट में भी ठूंस सकती है। मैं नहीं मानती कि वो किसी आदमी से मोलेस्ट हो सकती है। वो लड़की मर जाएगी, पिट जाएगी, लेकिन मोलेस्ट नहीं होगी। वो सेल्फ डिफेंस कर सकती है। एक एक्टिव स्पोर्ट्स गर्ल को कोई यूं ही टच नहीं कर सकता, कोई ना कोई रीजन जरूर होगा। मैं किसी विशेष के बारे में नहीं कह रही हूं, लेकिन मैं खुद रेसलर हूं। रेसलिंग बहुत ताकत वाला खेल है। एक रेसलर का यौन शोषण नहीं हो सकता, कहीं ना कहीं इसका कंसेंट रहा होगा। ऐसे में सोनिका न्यायिक व्यवस्था की दलील देते हुए कहती नजर आई कि सारे अचीवमेंट के बाद इन्हें ये सब अचानक याद आया, इनका तो सब कुछ हो चुका है, नए बच्चों का यहां नुकसान हुआ है। ऐसे में सोनिका के इन बयानों से Brij Bhushan Sharan Singh के केस में नया मोड़ आ गया है, जहां सांसद के समर्थक जमकर पूर्व पहलवान को सराह रहे हैं, जबकि पहलवानों के धरने का साथ देने वालों ने ट्रोलिंग की कमान संभाल ली है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपको हमारी खबर पर क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और देखते रहिए HCN News. धन्यवाद।